Diwali पर वशीकरण कैसे करें? और मैं जानता हूं आप में से बहुत से साधक जानते हैं कि दिवाली के दिन तंत्र विद्या और किसी भी व्यक्ति पर वशीकरण करने के लिए कितने अच्छे दिन होते हैं। और जो लोग नहीं जानते उन लोगों को मैं बता दूं कि पूरे साल किए हुए आपके हजारों प्रयोग और दिवाली के ये 10 दिन में किए हुए वशीकरण प्रयोग या टोने टोटके एक ही तरह होते हैं। यह 10 दिनों में आप तंत्र विद्या की मदद से वो सब पा सकते हैं जिन्हें आप काफी समय से पाने की कोशिश में हैं, और फिर चाहे वो कोई व्यक्ति हो या आपका प्यार। तो नमस्कार साधकों, Mantra Sadhna में आपका स्वागत है। साधकों, आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि दिवाली के 10 दिन पहले आप कौन से वशीकरण प्रयोग कर सकते हो। साधकों, दिवाली की अमावस्या को आप अनेक प्रकार के वशीकरण प्रयोग अनुष्ठान कर सकते हैं। आप धन वृद्धि के लिए लक्ष्मी कुबेर जी का हवन भी कर सकते हैं या आप किसी भी व्यक्ति पर वशीकरण की क्रिया कर सकते हैं। और अगर आपको आपका शत्रु परेशान करता है तो आप उस पर मुठकरनी क्रिया भी कर सकते हैं। साधकों, आज इस वीडियो में आपको दिवाली के 10 दिन की महानता बताई जाएगी और आने वाली दिवाली पर Mantra Sadhna द्वारा एक हवन का आयोजन किया जाना है, तो आप बढ़ चढ़कर उसमें भाग लें। साधकों, दिवाली से पहले आपको प्रतिदिन Mantra Sadhna की तरफ से सभी षटकर्म क्रिया के ऊपर टोने टोटके बताए जाएंगे और यह वो टोने टोटके और प्रयोग होंगे जिन्हें मैं खुद प्रयोग में लाता हूं। तो आप प्रतिदिन वीडियो देखना ना भूलें। और अगर आपने Mantra Sadhna को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें। तो साधकों, आप तैयार हो जाइए, यह दिन आपने व्यर्थ नहीं करने। बस जो भी करोगे सच्चे मन से करना। मेरा आशीर्वाद आपके साथ है। तो साधकों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। धन्यवाद। राधे राधे।